कभी-कभी ऐसा होता है अचानक से मेहमान हमारे घर आ जाते हैं और फिर हमें समझ नहीं आता है इनके लिए क्या स्पेशल बनाएं। तो घर में ही उपलब्ध चीज़ों से बहुत कम समय में बहुत आसानी से बनने वाली टेस्टी रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ आधा कप लेना है पोहा, जिसे फ्लैटन राइस बोला जाता है। तो यहाँ पर ये मैंने आधा कप पोहा ले लिया है। इसे आपको अच्छे से कपड़े पर डालकर पोंछ लेना है और उसके बाद ना इसे मिक्सी के जार में डालेंगे और बहुत अच्छे से इसे ग्राइंड करेंगे। इसका एक पाउडर हमें बनाकर तैयार कर लेना है। तो पोहा का जो पाउडर होता है ना, वो बहुत ज़्यादा बारीक नहीं बनता है, हल्का दरदरा सा रहेगा। तो बस ऐसा ही पाउडर हमें चाहिए और इस पाउडर को ना एक बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। अब यहाँ हमने जितना पोहा लिया था उतना ही हम इसमें बेसन डालेंगे। तो आधा कप ही मैंने इसमें बेसन डाल दिया है। एक प्याज को बारीक कट करके डालेंगे इसमें, एक शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ इसमें डाल देंगे हम यहाँ पर आलू के लच्छे। एक कच्चे आलू को छील कर घिस कर इसके लच्छों को धोकर निचोड़ कर मैंने लिया है और ये हम कच्चा आलू डालेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा हम डालेंगे टमाटर बारीक कटा हुआ और इसमें डाल देंगे दो बारीक कटे हुई हरी मिर्च और साथ में डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जो इस रेसिपी की टेस्ट को बहुत बढ़ाएगा। अब इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दें, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच और नमक डाल दें इसमें स्वाद अनुसार। अब इसमें ना मैंने दो पिंच हींग डाल दिया है, इससे ना इस रेसिपी का टेस्ट कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। और एक चौथाई चम्मच इसमें अजवाइन डाला है। अब बहुत अच्छे से सभी चीज़ों को पहले आपको मिक्स कर लेना है और उसके बाद ना आपको इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और इसका डो लगाकर तैयार करना है। पहले आप सारी सब्जियां अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद ही ज़रूरत के अनुसार इसमें पानी डालेंगे, क्योंकि ना हमने आलू के लच्छों को धोकर लिया है और प्याज और शिमला मिर्च वगैरह और जो सब्जियां डाली हैं सभी में मॉइस्चर होता है, तो इस वजह से पानी की मात्रा आपको इसमें कम ही चाहिए। तो थोड़ा सा ही पानी हमने डाला और इस तरीके से डो लगा लिया। अब हाथों को हल्का सा ऑयल लगाकर चिकना करेंगे और इस डो में से थोड़ा सा डो लेंगे और दोनों हाथों के बीच में रखकर गोल गोल टिक्की वाला शेप हमें देना है। और ध्यान रखना है कि इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे, इसे थोड़ा पतला और छोटा ही बनाएंगे ताकि आसानी से सिक भी जाए और अंदर तक सिके और खाने में टेस्टी लगे। सारे कटलेट ऐसे ही तैयार करें और अब आप इन्हें गरम तेल में डाल दीजिए। मैं इन्हें शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। एक तरफ से लो टू मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर सिकने दें, उसके बाद आप इन्हें पलट दीजिए। और अब आप इस रेसिपी को उलट पलट कर बहुत ही अच्छा डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजिए। तो कम समय में बनने वाली बहुत ही टेस्टी रेसिपी है ये।
जब आप इस रेसिपी को घर में बनाएंगे तो मार्केट के समोसा कचौरी तो भूल ही जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने दोनों ही तरफ से इसे अच्छे से सेक लिया है, कलर भी अच्छा आ गया है और मतलब दिखने में ही पता लग रहा है कि ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो बस ये जो हमारे कटलेट हैं इन्हें हम बाहर निकाल लेते हैं। इसी तरह दूसरा बैच भी आप फ्राई कीजिए। अब ये जो कटलेट हैं हमारे पोहा और बेसन के, इन्हें गर्मा गर्म सर्व करें। इन्हें आप हरे धनिए की चटनी, टमाटो सॉस किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो है ना बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी जो कम समय में और कम इंग्रेडिएंट के साथ बन जाती है। अगर आप अपने मेहमानों को खुश करना चाहते हैं तो एक बार तो ये सूजी poha cutlet ज़रूर बनाएं। सच में आपके मेहमानों को ये बहुत पसंद आएंगे और वो आपकी रेसिपी के फ़ैन बन जाएंगे।